आई होप सब लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज है हमारा इस वीक का फर्स्ट डे गोल्ड के अंदर। मार्केट हमारी अभी ओपन होने वाली है, तो कहाँ के लिए जाएगी आज मंडे को मार्केट? अभी जिस टाइम अभी वीडियो देख रहे होंगे मार्केट ओपन हो चुकी होगी, तो कहाँ के लिए आपको ट्रेड करना है, कहाँ पे बाइंग है, कहाँ पे सेलिंग है, प्रॉपर आपको गाइड करूँगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, एंड उसके बाद जो भी आपका डाउट रहेगा आप मेरे को यहाँ पे कमेंट में पूछ सकते हो, या नीचे हमने अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहाँ पे ज्वाइन करो। साथ में आप हमारे वीआईपी ग्रुप को बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। नीचे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होकर मेरे से कॉन्टैक्ट करो, मैं आपको अपने फ्री वाले व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दूंगा, जहाँ पर मैं खुद ट्रेड करता हूँ, वही सेम ट्रेड आपको भी वहाँ पर देता हूँ। चलिए, मार्केट हमारी क्लोज हुई थी 2653 के ऊपर, एंड जैसे कि आप लोग आपको पता है अगर आप ट्रेड करते होंगे कि फ्राइडे को बहुत मार्केट में अप्स डाउन अप्स डाउन रहे थे मार्केट के अंदर। जब से पहले अब डाटा निकला था एंड मार्केट सेलिंग में गई थी एंड हम भी सेलिंग में ही थे। देन हमने यहाँ पे हमारा टारगेट हिट हुआ था, हमने क्लोज कर दिया था। उसके बाद मार्केट ने वापस जहाँ से पूरे दिन थी मार्केट उससे ऊपर एक हाई लगा दिया था, फ्राइडे का हाई लगा था। फिर 70 पे वापस से ड्रॉप हुआ 40, देन वापस से बाइंग में जा रही है मार्केट। तो अगर देखोगे यहाँ पे, देखिए यहाँ पे जब बाइंग हुई थी इस वाले पॉइंट पे तो वापस ड्रॉप हुई थी, फिर यहाँ गई वापस एक ग्रीन कैंडल बनी। एंड यहाँ पे जब देखोगे, अगर आप थोड़ा कैंडल स्टिक भी देखो, मैटर करता है मार्केट में, हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। चलिए मैं आज दिखाता हूँ आपको थोड़ा बहुत बेसिक। अगर आपको पता होगा कि जब हमारी हैमर कैंडल्स बनती है एक डाउन ट्रेंड में, यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनी, आप देखिए फिर यहाँ से कैसे मार्केट ने एकदम स्ट्रॉन्ग मोमेंटम पकड़ा। देखिए यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनी एंड मार्केट नीचे गिरी। यहाँ तो डाटा था बट फिर भी हम बोल सकते हैं कि हैमर कैंडल यहाँ पे बनी एंड देन मार्केट ड्रॉप यहाँ से हुई थी, बट यहाँ से मोमेंटम स्टार्ट हो गया था। तो यहाँ पे देखिए एक अच्छी खासी मार्केट का वो बाइंग का एक पैटर्न आपको दिखेगा, मतलब ये हमारा बाइंग जोन बन चुका अभी आज के लिए। यहाँ पे सिंपली अभी तो मार्केट बहुत ऊपर जा चुकी है, बट हम इस एरिया को यहाँ पे, क्योंकि ये हमारा ऑर्डर जोन है, ठीक है, तो आप इसको मान सकते हो। पहले जो ये पीछे वाला मिसिंग है हमारा यहाँ पे, ये यहाँ पे बहुत से लोगों के फिर एसएल हिट हुए होंगे, क्योंकि ये तो न्यूज़ में वापस गिर गया एंड जिन लोगों ने वापस सेल किया होगा वो मा-, मार्केट लेके चल गया। बट अभी ये वाला जोन है जिसमें हमारा 38 ये लो रहेगा, 38 39, एंड इसके बीच में मार्केट 42 तक, ठीक है। यहाँ से आपका एक बाइंग जोन बनता है अभी के लिए। एंड इसका अब मान लो मार्केट यहाँ पे अभी है, अगर ओपन होते ही अगर आपको हमें कुछ रिवर्सल मिलता है इस वाले पॉइंट के पास, एंड देन इस वाले जोन से कहीं पर भी हमें अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम देखने को मिलेगा, हम डायरेक्टली यहाँ से बाई करेंगे। एंड टारगेट वन हमारा यहाँ से सीधे 60 का रहने वाला है पहले, मैं सिर्फ मंडे की बात कर रहा हूँ एंड मैं आपको पहले न्यूज़ वगैरह भी दिखाऊंगा कि मंडे को कितनी डाटा निकलने वाला है, न्यूज़ वगैरह क्या है, पहले पहले वो देख लेते हैं। देखिए मैं चेक कर चुका हूँ पहले ही, मंडे को हमारे यहाँ पे दस थर्टी पी एम को डाटा है, बट that means कि हम जो Trading करेंगे सुबह से हम सात बजे के आसपास तक हमारा ऑलरेडी क्लोज हो चुका होता है। उसके बाद किसी को करनी भी है तो एकदम बहुत छोटे लॉट्स है जो आपको उतना बड़ा प्रॉफिट नहीं देगा एंड उतना बड़ा लॉस नहीं भी देगा। जो आपका ट्रेड है वो सात बजे से पहले या साढ़े छः से पहले सेटअप ऑलरेडी क्लोज होना चाहिए, ठीक है। तो उतना डाटा नहीं है, बट इंपॉर्टेंट ये वाला डाटा यहाँ पे नहीं है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी आपको मार्केट में एक अनसर्टनी देखने को मिलेगी इस वीक, क्योंकि आपको जैसे पता होगा कि बहुत से यहाँ पे कंट्रीज़ के बीच में टेंशन्स का माहौल बना हुआ है, बहुत सी वॉर्स चल रही है अभी, जैसे हमारा ईरान इसराइल, अब यहाँ से नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में भी कुछ कन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, तो उसका अफेक्ट यहाँ पे डायरेक्टली हुआ है। फॉरेक्स मार्केट हमारी ग्लोबल मार्केट है, तो पूरे ग्लोबल में क्या होता है उसका इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक मार्केट नहीं कि इंडिया में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है उसका इसका कोई लेना देना नहीं है। बड़े बड़े कंट्रीज़ में क्या हो रहा है जो कि इसके मेन सेशंस आते हैं, जैसे लंदन है हमारा, अमेरिका में जैसे अब जैसे हमारा ईरान इसराइल का कन्फ्लिक्ट है उसमें डायरेक्टली अमेरिका इन्वॉल्व है। तो अगर ऐसा कुछ इसराइल यहाँ पे स्ट्राइक करता है वापस ईरान को, तो क्योंकि अमेरिका डायरेक्टली इन्वॉल्व है उसमें, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे इसमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा वो इसका अफेक्ट इसके ऊपर। एंड इसके अलावा फिर डाटा देखिए, दो तीन चीज़ें फॉरेक्स मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहले कंट्रीज़ के बीच में क्या चल रहा है वो, और सेकंड होता है आपका इकोनॉमिक डाटा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखते ही ट्रेड करना होता है। देखिए अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि थर्टी से फोर्टी टू के बीच में बाइंग जोन है, बट मार-, मार्केट ऑलरेडी ऊपर फोर्टी फिफ्टी थ्री पे जा चुकी है। अब अगर आप लोगों के ट्रेड पहले से बाइंग में लगे हैं तो स्टिल आप यहाँ से इनको होल्ड कर सकते हो फिर। एंड आपका टारगेट, अगर मैंने आपको बोला कि अगर आप यहाँ नीचे से कहीं करते हो तो हमारा टारगेट सिक्सटी का रहने वाला है, अभी फिफ्टी थ्री है। अगर यहाँ से फिर भी कोई बाइंग लेता है, मार्केट बाइंग मोमेंटम में चलती है, तो सिक्सटी का टारगेट लेकर हम चलेंगे पहले स्टेज में। एंड अगर हमें दिखेगा कि मार्केट सिक्सटी से कंटिन्यू कर रही है तो हम फिर सिक्सटी एट के लिए जाएंगे। टारगेट वन हमारा सिक्सटी होगा, टारगेट टू हमारा सिक्सटी एट होगा। एंड सिक्सटी एट पे एक चीज़ का ध्यान रखना, देखिए जब आप ट्रेड लेते हो, अगर आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का लॉट लेना है एग्जांपल के तौर पे, एक ही लॉट में ट्रेड मत लीजिएगा, एक ही ट्रेड में सब लॉट यूज़ नहीं करना है, मिनिमम थ्री ट्रेड्स के अंदर डिवाइड करना है। जैसे कि आपको यहाँ पे देखो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा वीडियो, बट अगर आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करते हो मैं आपको गारंटी देता हूँ। मान लो आपका अकाउंट फाइव हंड्रेड का है, ठीक है, आपको ज़ीरो पॉइंट पाँच का लॉट लेना है, आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का एक ट्रेड लोगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का एक ट्रेड लोगे, देन ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का तो कितना हुआ, ये आपका पाँच लॉट हो गया। मतलब दैट मीन कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच का आपने लॉट यूज़ किया, बट कितने ट्रेड आपने, तीन ट्रेड आपने लगाए। अब मैं एग्जांपल देता हूँ, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। आपके पास फाइव हंड्रेड का अकाउंट है, इस ये फाइव ये मैक्सिमम लॉट है। अगर आपका अकाउंट फाइव हंड्रेड है, मैं रिकमेंड करता हूँ कि फाइव हंड्रेड के अगर एज ए बिगिनर हो आप, या आप एक दो साल से कर भी रहे हो, तो आपको इससे ऊपर का लॉट आपका नहीं जाना चाहिए। अगर आप बिगिनर हो तो आपको इसको फिर थ्री पे ही कर देना, मैं ये बोलूँगा। फिर आपको फिर पाँच पे नहीं जाए, आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन के फिर तीन ट्रेड लेने हैं। अगर आप थोड़ा कर रहे हो, थोड़ा एक्सपीरियंस है, प्रॉफिट निकाल रहे हो, तो पाँच तक आप जा सकते हो, इससे ऊपर आपको नहीं जाना है। तो आप मान लो यहाँ पे थर्टी पे बाई करते हो, आपको ज़ीरो पॉइंट पाँच का लॉट यूज़ करना है, आपको तीन ट्रेड लगाने हैं, zero point zero one, zero point zero two, zero point zero two. अब मान लो जैसे हमारा टारगेट है यहाँ पे सिक्सटी का टारगेट वन है, अब मार्केट अगर हमारी फिफ्टी एट पे पहुँचती है, ठीक है, हम सिंपली ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का जो हमारा लाट होगा, अगर मार्केट फिफ्टी एट पे पहुँच रही है तो हम फिफ्टी सेवन पे उसका एसएल रख देंगे। एंड जो सेकंड हमारा यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का है, उसका हम थोड़ा यहाँ पे रख सकते हैं फिफ्टी टू के आसपास, उसको हम बीस तीस पिप का गैप दे सकते हैं। बट अगर हमारा ट्रेड ऑलरेडी एट्टी परसेंट कवर कर चुका है, नाइन्टी परसेंट प्रॉफिट में जा चुका है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू वाले को हम सिर्फ दस पिप का गैप देंगे। अगर फिफ्टी एट पे है तो फिफ्टी सेवन हमारा एसएल रहेगा। हम इमेजिन कर रहे हैं कि मार्केट फिफ्टी एट पे पहुंच चुकी है, इतना प्रॉफिट में जा चुके हैं हम। इमेजिन कर रहे हैं कि मार्केट फिफ्टी एट पे आ चुकी है एंड हम अब एक ट्रेड को क्या करेंगे, फिफ्टी सेवन पे हम यहाँ पे एसएल रख देंगे, ठीक है, फिफ्टी सेवन पे। जो हमारा सेकंड है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का, उसको हम कम से कम बीस तीस पिप का गैप दे सकते हैं। एंड ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का जो हमारा है कि हाईएस्ट, मतलब समझ रहे हो कि मैक्सिमम कहाँ तक, जैसे हम एग्जाम इमेजिन कर रहे हैं कि यहाँ से मार्केट सिक्सटी एट तक जाएगी, उसका हम टारगेट सिक्सटी एट ही रखेंगे, उसका हम एसएल कहाँ पे कर देंगे, जहाँ से हमने एंट्री पॉइंट की थी, सिंपल सा, जहाँ से हमने ट्रेड लिया था उससे अगर पचास साठ मान लो, अगर हमने फोर्टी पे लिया था, मार्केट अभी सिक्सटी पे जा चुकी है, तो उसका आप बीस तीस पिप का प्रॉफिट में रख सकते हो। बट अदरवाइज आप अगर उसको जीरो भी कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज आप चाहोगे यहाँ पे बीस तीस पे तो ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, अगर मार्केट मान लो सिक्सटी को टच करने वाली है, बट जो आपका टारगेट वन था अब वो आपको टारगेट टू की तरह शिफ्ट कर देना है पहले ही। एसएल आपको दस पिप, एक ट्रेड का दस पिप पे रखना है, सेकंड का दस बीस पिप का गैप होना चाहिए, थोड़ा लंबा गैप, क्योंकि जब यहाँ जब जोन होता है यहाँ पे मार्केट थोड़ा रिवर्स करती है, क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे मार्केट में सपोर्ट है, ठीक है, रेजिस्टेंस मार्केट कर सकती है इस वाले जोन में, तो मार्केट एक रिवर्सल दे सकती है। तो यहाँ पे आपको वो दस बीस पिप का गैप एक ट्रेड को रखना है, थोड़ा बीस तीस पिप का गैप। अगर यहाँ से जहाँ मार्केट जाती है, मान लो, सिखा रहा हूँ मैं आपको ये, तो आपको कम से कम इतना गैप रखना है फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी फाइव का, जहाँ से एक फ्री जोन वापस मार्केट रिवर्सल कर सकती है। तो आपका फिर सेकंड वाला ट्रेड का टारगेट क्या होगा, सिक्सटी एट। अब एक का आपका अगर मान लो रिवर्स हो रही है तो प्रॉफिट बुक हो जाएगा, अगर रिवर्स नहीं होती है मार्केट डायरेक्टली चले गई ऊपर, तो आपके सारे ट्रेड कंटिन्यू चलेंगे। अगर रिवर्स होती है तो एक का प्रॉफिट बुक हो जाएगा, एंड अगर फिर से रिवर्स आती है, जो आपका सेकंड मैंने बोला थोड़ा नीचे होना चाहिए, मान लो उसको भी हिट करते हैं, वो भी fifty sixty percent profit book हो जाएगा। फिर थर्ड वाला है, अगर मार्केट पूरा वापस से गिरती है तब भी वो ट्रेड जीरो में क्लोज होगा, ठीक है।
अदरवाइज अगर जीरो नहीं होता, यहाँ आधा भी आता है, वापस जाती है मार्केट यहाँ से ऊपर। तो आप क्या कर रहे हो, एक सेफ प्ले कर रहे हो एंड अपने लॉट को बड़ा कर रहे हो, मतलब अपनी टारगेट को बड़ा ऐसे ही किया जाता है। ऐसा नहीं कि आपको बहुत बड़ा लॉट लेना है फिर छोटे पे आपको जो अपने लॉट लिया उन पे आपको टारगेट बड़ा करते रहना है। अब समटाइम ऐसा होता है कि मार्केट रिवर्स करती है, बट कम कभी कभी मार्केट फ्लैट जाती है, इसलिए एसएल आपको उस हिसाब से शिफ्ट करना है। टारगेट भी कभी टारगेट फिक्स नहीं रखना है। अगर आपका मान लो यहाँ से जैसे मार्केट कल सेलिंग में आ रही थी, आपने थर्टी फोर यहाँ पे फोर्टी का टारगेट दिया था, फोर्टी पे पहुँचने वाली थी मार्केट, आप थर्टी कर दो, फोर्टी का आपका टारगेट था, फोर्टी वन पैसा रख दो, दस पिप का गैप क्या होगा, दस पिप का आपका दस पिप का माइनस जाएगा प्रॉफिट, मतलब उतना कम होगा। बट अपॉर्चुनिटी क्या आगे हंड्रेड पिप के लिए अपॉर्चुनिटी क्या उतना कैच कर सकता है, अगर वापस नहीं आती है तो आगे और बड़ा कैच हो सकता है। तो उसके लिए हमें जाना है कि चलो हम अगर प्रॉफिट बुक कर रहे हैं यहाँ पे, हम अगर अपना टारगेट को बड़ा कर रहे हैं तो असल कितना हम कर रहे हैं, अगर हम सेवेंटी पे टारगेट रख रहे हैं, मार्केट सिक्सटी एट पे है, हम सिक्सटी सेवन पे रख रहे हैं अपना एस एल, है ऊपर कहाँ हम एट्टी के लिए कर रहे हैं, अगर मार्केट जाती है डायरेक्टली तो हमारा एट्टी का प्रॉफिट होगा, समझ रहे हो आप। तो वो चीज़ आपको यहाँ पे मार्केट में यूज़ करनी है। तो इस तरह से आप यहाँ पे कल दिन में ट्रेड करोगे। बाकी हमारा ग्रुप ज्वाइन करो, मैं फिर से बोलता हूँ जिस जिसको ज्वाइन करना है फ्री में हमारे सिग्नल आपको मिल जाएंगे, एंड साथ में हमने अकाउंट हैंडलिंग की भी सर्विस स्टार्ट कर दी है, उसके लिए भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you friend.